नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर। दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं vi postpaid SIM को यदि आप vi prepaid में पोर्ट कराते हैं तो आपको कितने रुपए का बेनिफिट होगा, और दोस्तों यदि आप अपनी vi postpaid SIM को एयरटेल में पोर्ट कराते हैं या जियो में पोर्ट कराते हैं तो आपको कितने रुपए का बेनिफिट होगा। तो आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे इसी विषय के ऊपर। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और यदि मेरे द्वारा दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगे तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे, यदि आप अपनी सिम कार्ड को यानी vi postpaid SIM को जियो में पोर्ट कराते हैं तो आपको क्या बेनिफिट मिलते हैं और यहां पर आपका क्या लॉस होता है। सबसे पहले यदि आपका 400 कुछ रुपए का जो प्लान है वो आपको पूरा का पूरा पे करना होगा और आप पे करने के बाद दूसरी कंपनी में आसानी से फ्री में पोर्ट करा सकते हैं। तो यहां पर आपको जो बेनिफिट होगा दो सौ उनतालीस रुपए का बेनिफिट होगा, लेकिन आपको 400 कुछ रुपए यानी 400 मान लीजिए आपको साढ़े चार सौ के समथिंग जो है आपको अपना पेमेंट जो है करना होगा vi company को। तो दोस्तों ये हो गया पहला पोर्ट ऑफर। इसके बाद बात करते हैं यदि आप अपनी सिम कार्ड को एयरटेल में पोर्ट कराएंगे vi postpaid SIM को, तो यहाँ पर आपको भी जो है जो आपका बिल होगा वो आपको पे करना होगा, लेकिन आपको एयरटेल में जाने के बाद एक महीने का रिचार्ज यहाँ पर फ्री मिल जाएगा। तो दोस्तों ये हो गई एयरटेल और जियो में पोर्ट कराने के बेनिफिट। अब बात करते हैं यदि आप अपनी उसी सिम कार्ड को जाकर vi में पोर्ट कराएंगे तो आपको क्या बेनिफिट मिलेगा। तो एक ऐसी ट्रिक है जिसकी मदद से आप अपने लास्ट बिल को जो है मान लीजिए आपका 400 कुछ रुपए का बिल आता है, यदि आप इस ट्रिक को जो मैंने जो जो ट्रिक मैंने करी है यदि आप उसको करोगे तो मात्र आपको 50 से 60 रुपए का बिल पे करना होगा। 400 कुछ रुपए का बिल आता है आपका, यदि आप इस ट्रिक को लगाएंगे तो आप 50 से 60 रुपए का बिल पे करेंगे और आसानी से जो है अपनी सिम कार्ड को vi में पोर्ट करा सकते हैं। तो क्या करना होगा मैं आज आपको बता देता हूं। दरअसल दोस्तों मेरे भी पास एक vi का Postpaid सिम कार्ड था और उसका बिल 400 कुछ रुपए का हर महीने आ रहा था। तो मैंने क्या किया, नज़दीकी नज़दीकी मार्केट के अंदर गया और वहां पर जाकर मैंने अपनी सिम कार्ड की जो पोर्ट की रिक्वेस्ट जियो में डलवा दी। तो दोस्तों जब मैंने अपनी रिक्वेस्ट जियो में डलवा दी तो यहाँ पर मेरे पास vi company के कॉल आते हैं, तो पूछते हैं कि सर आप पोस्टपेड को छोड़कर क्यों जाना चाहते हैं। तो मैंने उन्हें बताया भाई बिल बहुत ज़्यादा आता है और मैं पोस्टपेड में नहीं रहना चाहता, मुझे प्रीपेड में जाना है जाना है। तो दोस्तों उन्होंने मेरे पास सामने जो है दो ऑफर्स रखे। उन्होंने कहा यदि आप अपनी पोर्ट की रिक्वेस्ट को ऑन कॉल कैंसिल करते हैं तो आप दो तरह के बेनिफिट आपको दिए जाएंगे। पहला, यदि आप पोस्टपेड में रहेंगे तो हम आपका पर महीने का बिल साढ़े तीन सौ कर देंगे, आपका चार सौ कुछ रुपए का बिल नहीं आएगा। दोस्तों यदि आपको पोस्टपेड में रहना है तो आप इस वाले ऑफर को जो है ले सकते हैं और आपका हर महीने साढ़े तीन सौ के समथिंग जो है बिल आ जाएगा। तो दोस्तों और दूसरा ऑफर उन्होंने मुझे बताया, यदि आप अपनी पोस्टपेड सिम को वीआई सेंटर जाकर वीआई प्रीपेड में करा लेते हैं तो आपका 400 कुछ रुपए का बिल मात्र अट्ठावन रुपए का रह जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर मुझे जो पसंद आया ये वाला आया कि मैंने जो है साठ रुपए का बिल पे किया और नज़दीकी स्टोर गया, वहाँ पर जाकर मैंने जो है वन वन सेवेंटी नाइन वाली एफ आर सी लगवाई और अपनी सिम कार्ड को वी आई प्रीपेड में ही करा लिया। तो दोस्तों इनमें से जो सा भी आपको पसंद आए, यदि आप पोर्ट कराना चाहते हैं अदर कंपनी में तो आपको ये बेनिफिट होंगे। यदि आप vi postpaid से वी आई प्रीपेड में जाएंगे तो मात्र आप 300 से साढ़े तीन सौ रुपये का बेनिफिट पा सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। मैं लेता हूं इजाजत, मिलेंगे आपसे फिर किसी वीडियो में। और जो मैंने आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस दिया वही आपको करना है। नज़दीकी मार्केट में जाकर किसी के भी पास फ्री में जाकर पोर्ट की रिक्वेस्ट डलवा दीजिए और उसे जब कंपनी का कॉल आए तो उसे ऑन कॉल कैंसिल कर दीजिए। तो उसके बाद आप वी आई स्टोर जाइए, अपनी सिम कार्ड को vi postpaid से वी आई प्रीपेड में करा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं लेता हूं इजाजत, मिलेंगे आपसे फिर किसी न्यू वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।